हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा सिंह, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने YouTube channel KR STUDIES HUB पर। 65th bpsc mains की प्रिपरेशन चैनल पर कराई जा रही है, फाइन, जिसमें सबसे पहले हम जीएस पेपर वन को कवर कर रहे हैं और उसमें भी सेक्शन वन को, जिसमें Indian modern history and culture आता है, राइट। उसी सीरीज में मैं बहुत सारे टॉपिक्स को ऑलरेडी कवर करा चुकी हूँ। तो आज एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक टैगोर को हम देखिए, टैगोर से रिलेटेड, रविन्द्रनाथ टैगोर से रिलेटेड सारे टॉपिक्स को हम एक एक करके कवर कर लेंगे, ठीक है। हमने उनके व्यूज जाने थे, उनका कंट्रीब्यूशन जाना था नेशनल मूवमेंट में, उसके बाद हमने उनका म्यूजिक एंड लिटरेचर में उनका कंट्रीब्यूशन पढ़ लिया था। देखिए इस साल चांसेस हैं 65th bpsc mains में Gandhi या टैगोर से एक क्वेश्चन आएगा, दैट इज वेरी श्योर, तो आप नहीं छोड़ सकते हो उसको। 38 मार्क का एक क्वेश्चन होता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो just try to cover it from all angle, सारे एंगल से कोशिश करो। तो टैगोर और Gandhi से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं मैं उन सबको कवर करा दूंगी, ऑलमोस्ट मैं कवर करा रही हूँ, राइट। नेहरू के चांसेस कम है क्योंकि सिक्सटी फोर्थ में नेहरू आए थे, नेहरू एंड सेक्युलरिज्म के बारे में पूछा गया था, तो इस साल जो फोकस है वो टैगोर और Gandhi पर रहेगा। तो आज Gandhi के व्यूज हम जानेंगे, nationalism and patriotism. देखिए राष्ट्रभक्ति, देशभक्ति, राष्ट्रवाद पर उनके क्या विचार थे रविन्द्रनाथ टैगोर जी के, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे, views of Tagore on nationalism and patriotism, right. देखिए पेट्रियोटिज्म होता है आपका देशभक्ति, देशभक्ति कह लीजिए या देश प्रेम कह लीजिए, ठीक है। अपने देश से जो प्रेम होता है उसको हम पेट्रियोटिज्म कहते हैं। nationalism का मतलब भी राष्ट्रीय प्रेम है, राष्ट्रवाद है, राष्ट्र भक्ति है, राइट। तो टैगोर क्या सोचते थे राष्ट्रभक्ति को लेकर, देश प्रेम को लेकर, टैगोर के क्या व्यूज थे, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में बीपीएससी ने पूछा है और चांसेस हैं कि सिक्सटी फिफ्थ में भी आ जाए, तो ठीक है, इसको हर एंगल से हम तैयार कर लेते हैं। ओके, देखिए Rabindranath Tagore was a great patriot. आप अपने क्वेश्चन को ऐसे शुरू कीजिएगा, ये इंट्रो पार्ट है। रविन्द्रनाथ टैगोर एक ग्रेट पेट्रियट थे, एक बड़े देशभक्त थे और नेशनलिस्ट भी थे, राष्ट्रवादी भी थे। He explain his concept of patriotism. उन्होंने अपने देशभक्ति का जो कंसेप्ट था वो उसको कैसे एक्सप्लेन करते थे, as the basis of his love for motherland. अपनी जो मातृभूमि है उससे जो प्रेम था उन्हें, उससे वो अपने देशभक्ति के जो देशभक्ति थी उसको एक्सप्लेन करते थे। He loved his country in the context of humanity. देखिए वो अपनी कंट्री को एक जोग्राफिकल कंटेस्ट के तौर पर नहीं देखते थे, ये नहीं मानते थे कि ये एरिया इंडिया का, ह्यूमैनिटी के तौर पर वो अपनी कंट्री को प्यार करते थे। सारे ह्यूमंस को वो एक समझते थे, सारे मनुष्यों को एक मानते थे और in the context of humanity he loved his country. अपनी कंट्री को वो प्यार ह्यूमैनिटी के कंटेस्ट में करते थे, जोग्राफिकल कंटेस्ट में वो प्यार नहीं करते थे अपनी कंट्री से, ठीक है, ह्यूमैनिटी के कंटेस्ट में करते थे। वो चाहते थे हर ह्यूमन खुश रहे, हर ह्यूमन के पास बेसिक नेसेसिटीज फुलफिल करने का साधन हो। He advocated the cause of his country in the framework of universal freedom. देखिए वो यूनिवर्सल फ्रीडम में बिलीव रखते थे। वो ये तो चाहते थे कि भारत देश आज़ाद हो जाए अंग्रेजों से, पर वो ये चाहते थे कि पूरे विश्व में कोई किसी का गुलाम ना रहे। वो यूनिवर्सल फ्रीडम, ठीक है, विश्व का जो फ्रीडम था उसमें बिलीव रखते थे कि कोई किसी पर अत्याचार ना करे, कोई किसी को अपना गुलाम ना बनाए। तो यूनिवर्सल फ्रीडम में वो विश्वास करते थे। According to his nationalism, according to him nationalism is a sense of national consciousness. देखिए राष्ट्रीय चेतना को ही वो राष्ट्रीय प्रेम कहते थे। अपने देश के प्रति राष्ट्रीय जो चेतना, हर मनुष्य अपने कर्तव्यों को लेकर अगर उसके अंदर चेतना हो जाएगी, वो समझ जाएगा कि उसको क्या कर्तव्य निभाने हैं, क्या कर कर हमारा देश प्रगति कर सकता है, कौन सी चीज़ें देश के हित में है, कौन सी चीज़ों से देश का अहित होगा, अगर ये सब चीज़ें जो जान जाएगा, नेशनल कॉन्शियसनेस उसको हो जाएगी, राष्ट्रीय चेतना जिसको हो जाएगी, तो वो nationalism, ठीक है। He felt agonised, उनको क्रोध आता था that European countries have enslaved the people of Africa and Asia. Africa और एशिया कॉन्टिनेंट के जो लोग थे उनको, जिनको दास बना रखा था, नौकर बना रखा था, जिन पे कब्जा कर रखा था यूरोपियन कंट्रीज ने, इस चीज को लेकर उनके मन में बहुत क्रोध था, शोभ था, वो बहुत गुस्सा करते थे, राइट। टैगोर बिलीव्ड, देखिए टैगोर मानते थे that nationalism, राष्ट्रीय जो प्रेम है, राष्ट्र प्रेम in its truest and sanest sense is the inviolable right. देखिए ये आपका इनवायलेबल, इनवायलेबल का मतलब होता है जिसको लांघा ना जा सके। इनवायलेबल राइट है of composite Indian people to fully and freely live its own special life. देखिए nationalism तब होगा जब लोगों के पास आज़ादी होगी अपने जीवन को, अपनी जो उनकी खुद की स्पेशल लाइफ है। देखिए हर किसी की लाइफ स्पेशल है, वो पुअर है, वो रिच है, वो छोटा है, बड़ा है, अमीर है, गरीब है, सबकी अपनी एक ओन स्पेशल लाइफ है, उसका एक अपना ऑरा है, वो उसमें खुश है, ठीक है। अगर वो अपनी लाइफ को फुली एंड फ्रीली जी पा रहा है, अपनी स्पेशल लाइफ को अपने अकॉर्डिंग बिता पा रहा है, following its own peculiar genius. देखिए हर इंसान की अपनी एक महत्वपूर्णता है, हर इंसान एक जीनियस इंसान है, राइट। उसके पास अपनी कुछ वैल्यूज हैं, अपने कुछ एथिक्स हैं, अगर वो उनको डेवलप कर पा रहा है, अपनी लाइफ को प्रॉपरली लीड कर पा रहा है, डेवलपिंग इट्स स्पेसिफिक कल्चर, अपने कल्चर को डेवलप कर पा रहा है, अपने हाईएस्ट जो परफेक्शन है। देखिए कुछ लोगों को मन में होता है कि अगर मेरे पास ये आज़ादी होती तो मैं ये अचीव कर लेता, मैं ये कर सकता था या कर सकती थी, मैं इस चीज़ को अचीव कर पाता अगर मुझे यहाँ पे थोड़ा फ्रीडम मिला होता। तो देखिए गुलामी का मतलब ये नहीं कि अंग्रेज ही हम पे गुलामी कर रहे हैं, गुलामी कई कभी कभार हम एक दूसरे पर भी हम कब्जा कर लेते हैं। कई बार परिवार में लोग एक दूसरे का दमन करते हैं, उनके उनके फ्रीडम को कर्टेल कर देते हैं, जिससे वो कुछ चीज़ों को अचीव नहीं कर पाते, आगे बढ़ नहीं पाते। तो ये सब चीज़ें भी टैगोर जी इन सब चीज़ों पर भी एम्फेसाइज करते थे और कहते थे कि इंसान को फुली एंड फ्रीली अपनी स्पेशल लाइफ जीने का अगर हक है, अपनी पिक्यूलर जीनियस को वो डेवलप कर पा रहा है, हाईएस्ट परफेक्शन ऑफ लाइफ वो जी पा रहा है और कंट्रीब्यूट कर पा रहा है एट इज हाईएस्ट लेवल। देखिए इंसान का दिमाग, शरीर नहीं, सिर्फ शरीर नहीं, उसका दिमाग, उसका माइंड अगर जब फ्री होता है ना, तो वो अपना हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड कर पाता है, ठीक है। हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन वो दे पाता है जब उसका माइंड फ्री होता है और अपना बेस्ट दे पाता है। बेस्ट देने की कोशिश करता है जब उसका माइंड फ्री होता है, उसके ऊपर कोई ऑब्लिगेशंस नहीं होते, उसके ऊपर कोई बाधाएं नहीं होती, कोई जोर जबरदस्ती नहीं होती है, तो वो अपना बेस्ट प्रोवाइड कर पाता है। तो उसी को Gandhi जी ने nationalism के तौर पर रिप्रेजेंट किया था कि मनुष्य अंग्रेजों, जो भारत देश था वो अंग्रेजों से तो आज़ाद हो ही जाए, बट जो उसकी खुद की उसने जो सीमाएं बना रखी हैं, तमाम तरह की जो प्रथाएं थी उस समय में भारत में, जिससे लोग एक दूसरे को प्रथाओं में बांध के रखते थे, महिलाओं के ऊपर अलग प्रथाएं लगती थी, ऑर्थोडॉक्सी थी, लोग बहुत ज़्यादा रूढ़िवादी थे, तो उन सब चीज़ों से भी आज़ाद कराना उद्देश्य था टैगोर जी का। तो वो भी उनके राष्ट्र प्रेम में वो चीज़ें शामिल, ठीक है। A sense of nationhood in India was being felt. देखिए नेशनहुड का जो सेंस था, जो लोगों में नेशनहुड की जो फीलिंग पहली बार आई थी, वो तब आई थी जब टैगोर ने जो मेमोरेबल लाइन थी ग्रेट सॉन्ग की, आपका नेशनल एंथम जनगण मन गाया था 1905 के समय में, जब बंगाल का पार्टीशन हुआ था, राइट। बंगाल के पार्टीशन के समय में जब जनगण मन वंदे मातरम गाया गया था टैगोर जी द्वारा, तब लोगों में पहली बार नेशनहुड, राष्ट्रवाद, राष्ट्र प्रेम।
सॉरी राष्ट्र प्रेम की भावना जागृत हुई थी। Tagore was absolutely against the extreme form of nationalism. देखिए टैगोर कभी भी एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ nationalism के खिलाफ थे, कभी भी इसके साथ नहीं थे। Tagore believe that extreme nationalism, Tagore मानते थे कि एक्सट्रीम nationalism, जो राष्ट्रवाद की अगर अति होगी तो वहां पे इंपीरियलिज्म जन्म ले लेता है, ऐसा ये मानते थे। Fine, extreme nationalism nurtures the imperialism. तो यही कारण था अंग्रेजों ने जब दूसरे देशों पे कब्जा किया था तो वो इंपीरियलिज्म बन गया था। तो Gandhi जो टैगोर थे वो कभी भी एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ nationalism के साथ नहीं थे, उसके खिलाफ थे। Tagore favoured the consolidated and the integrated India. Tagore चाहते थे कि जो भारत है वो कंसोलिडेट रहे, एक होकर रहे, इंटीग्रेटेड रहे। ही emphasize Hindu Muslim unity, Hindu Muslim की यूनिटी पे उन्होंने एम्फेसाइज किया था। Motherland was highly endeared to Tagore. देखिए जो भारत माता थी, जो मातृभूमि थी, वो टैगोर को बहुत प्रिय थी। His patriotism is not limited. उनका जो पैट्रियोटिज्म था वो geographical extent of the country, मतलब ये भारत देश है इसकी सीमा तक ही, ही सिर्फ मतलब सीमित नहीं था। टैगोर जी का जो पैट्रियोटिज्म था वो भारत की जो सीमा है उस तक सीमित नहीं था, rather it is related to the whole humanity. विश्व में जो, विश्व की जो मानवता है, मानवता, विश्व की जो मानवता है उसमें वो चाहते थे कि हर एक मनुष्य, हर एक मानव आजाद रहे, उसके विचार मुक्त हों, वो उसके अपने विचार उसके खुद के हों, उसका फ्री माइंड हो, वो खुल के कंट्रीब्यूट कर पाए। तो इस तरह से उनके विचार। Tagore loved his country in the context of humanity. देखिए जो टैगोर थे वो अपनी कंट्री को ह्यूमैनिटी के कंटेस्ट में प्यार करते थे, मैं आपको बता चुकी हूँ, ज्योग्राफिकल कंटेस्ट में नहीं करते थे, ह्यूमैनिटी मानवता पर में ही advocated the cause of his country in the framework of universal freedom. Universal freedom को वो सपोर्ट करते थे, राइट। ऐसा ही नहीं कि अपने भारत देश को आजाद कराना चाहते थे, वो चाहते थे कि हर एक व्यक्ति, हर एक देश आजाद हो। उनके विचार संकीर्ण नहीं थे, उनके विचार बहुत उदार थे। आप ये सब चीजें अगर अपने आंसर में लिखोगे ना तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अड़तीस का अगर एक क्वेश्चन आपका आता है तो आपको मैं लिख कर दे सकती हूँ कि आप 25 प्लस स्कोर करोगे, और 25 प्लस बहुत अच्छा स्कोर होता है, right. During the days of freedom struggle ही, देखिए फ्रीडम स्ट्रगल के समय में इन्होंने लोगों के अंदर देशभक्ति भर दी थी अपने गानों के थ्रू, अपनी पोएम्स के थ्रू, अपने जो ये लिखते थे लेख उनके थ्रू, ठीक है। The massacre of Jallianwala Bagh का जो कांड हुआ था उससे ये बहुत ज्यादा दुखी हुए थे और इन्होंने अपना नाइटहुड का जो टाइटल था, जिस इन्हें सर कह के बुलाया जाता था, जो अंग्रेजों ने इन्हें दिया था, ठीक है, ये इन्होंने वापस कर दिया था जलियांवाला बाग कांड के बाद। टैगोर कंसेप्ट ऑफ पेट्रियोटिज्म, देखिए जो टैगोर का जो कंसेप्ट था पेट्रियोटिज्म का, देशभक्ति का, देश प्रेम का, वो हमें याद दिलाता है अब्राहम लिंकन के ग्रेट वर्ड्स को। अब्राहम लिंकन ने एक बार कहा था, कि पेट्रियटिज्म का मतलब है, देशभक्ति का मतलब है with malice with towards none, किसी के प्रति दुर्व्यवहार, बुरा नहीं सोचना है, विद चैरिटी फॉर ऑल, सब सबके बारे में अच्छा सोचना है, सबकी मदद करनी है, with firmness in the right, जो सही है उसका साथ देना है, God gives us life to see the right, क्योंकि भगवान ने हमें जन्म अच्छाई और सच्चाई को देखने के लिए दिया है। फाइन, तो ये टैगोर के व्यूज थे राष्ट्रवाद पर, राष्ट्र प्रेम, देशभक्ति पर। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप इसी तरह अपने आंसर को लिखिएगा, you will get the better marks, you will get the super marks. Fine, all the very best, तैयारी करते रहिए। Thank you so much for watching the video. Video please पसंद आया तो लाइक किया कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी वीडियो को देख पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक नॉलेज को स्प्रेड कीजिए। देखिए नॉलेज स्प्रेड करने से कभी भी आपकी नॉलेज कम नहीं हो जाएगी, स्प्रेड करने से नॉलेज हमेशा बढ़ती है। तो spread the knowledge boundlessly. Thank you so much. Channel पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके।